आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बेटा सबसे बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है अगले चार दिनों में। पहले बता दे रहा हूं कि किसी चैनल पे या किसी कंपनी में मैं नहीं जा रहा हूं या किसी के साथ मर्ज नहीं हो रहा हूं, तो समझ रहे हो ना कि नीचे कमेंट ये मत यार सर यहां तो नहीं जा रहे वहां वहां। भैया देखो, study glows एक अलग एंटिटी है। जब नाव जल में छोड़ दी, तूफान में ही मोड़ दी, दे दी चुनौती सिंधु को, फिर धार क्या मझधार क्या। तो भाई अब अकेले ही चलना है, इसी को ही आप सबके साथ बड़ा बनाना है। कुछ और बड़ा होने वाला है, गेस करो। बहुत बड़ा अनाउंसमेंट मैं करने वाला हूं जिसका आप सबको बहुत ही इंतजार था। तो भाई कमेंट बॉक्स में बताओ। फिलहाल आज हम बात करेंगे कि parag agarwal जो हैं ट्विटर के सीईओ बन गए, जैक डॉर्सी जो हैं उन्होंने स्टेप डाउन कर दिया। तालियां बजा दो, तालियां तालियां, वेरी गुड। एक बार फिर से एक भारतीय ने झंडा गाड़ दिया है। वैसे भी अमेरिका में अमेरिका को इंडिया घोषित कर देना चाहिए, आज से अमेरिका का नाम इंडिया है ना, योगी आदित्यनाथ को वहां पे प्रेसिडेंट बना दो। तो वही बता रहे हैं कि इंडियंस ने कमाल का काम किया है भैया, इंडियंस हमेशा आगे हैं, चाहे माइक्रोसॉफ्ट हो चाहे गूगल हो, और अब तो ट्विटर भी, ट्विटर भी एक इंडियन के पास चला गया है। वैसे आपको पता ही ना कि दुनिया में आधी से ज्यादा सरकारें ट्विटर पे चलती हैं। ट्विटर एक इंटेलेक्चुअल प्लेटफॉर्म है, सारे के सारे आंदोलन सबसे इंपॉर्टेंट है ट्विटर। तो अभी जाओ और ट्वीट करना शुरू कर दो। तो parag agarwal जो हैं, अग्रवाल, क्या बात है भाई, आजकल ना बनिया मारवाड़ी, अग्रवाल, सिंघल, वैसे तो ये लोग बहुत टैलेंटेड होते ही हैं, जन्मजात टैलेंटेड होते हैं, लेकिन आजकल ये हर चीज में बाजी मार रहे हैं। पहले तो बिजनेसमैन, बड़े बड़े बिजनेसमैन, ट्रेडर्स होते थे अग्रवाल, ठीक है भाई, यही कहानी है। लेकिन अब आप देखेंगे जो अग्रवाल हैं, जो गुप्ता हैं, जो सिंघल हैं, जो मारवाड़ीज हैं बेसिकली, वो बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। बनिया, मारवाड़ीज, हर चीज में, चाहे वो यूपीएससी हो चाहे वो एकेडमिक्स हो, तो भाई सबसे पहले ताली बजा दो इन भारतीयों के लिए, वेरी गुड। तो ट्विटर के सीईओ बन गए हैं, ठीक है, जैक डॉर्सी ने रेजिग्नेशन जो है वो अनाउंस कर दिया है। अभी हालांकि आप समझिए कि थोड़ा सा एक कुछ महीने लगेंगे, लेकिन वही है कि जैक डॉर्सी को रूमर्स थी कि जैक डॉर्सी को किसी और से रिप्लेस करने की बात है। तो parag agarwal जो हैं वो ट्विटर के सीईओ बन गए हैं, ठीक है। इससे पहले ट्विटर के सीटीओ थे, चीफ टेक्निकल ऑफिसर, सीटीओ। कभी भी आप कोई कंपनी शुरू करें तो उसमें टेक्निकल गाय आपको चाहिए ही चाहिए, टेक्निकल बंदा आपको चाहिए ही चाहिए। तो भाई आईआईटीएन है, ट्विटर ने कुछ बातें बताई इनके बारे में। ट्विटर ने बताया है कि भाई देखो, parag agarwal 2011 जब ट्विटर इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं था, इंटरनेट इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं था, तब भाई ट्विटर से ये जुड़े थे और तब से ये चीफ टेक्निकल ऑफिसर रहे हैं। ये 2017 तक। तो वही है कि जो कि टेक्निकल स्ट्रैटेजी होती है, डेवलपमेंट होता है, वो सब सीटीओ जो है वो देखता है। इससे पहले ट्विटर के ये पहले डिस्टिंग्विश इंजीनियर थे भाई, आईआईटी हैं, आईआईटीएन है, तो वहां पे तो हीरे ही जाते हैं, मेहनत से जाया जाता है। जाते तो मतलब आप भी जा सकते हैं, लेकिन काफी मेहनत लगती है, ठीक है ना। 2016 2017 जब ट्विटर में बूम बूम आया तो उसमें parag agarwal का बहुत बड़ा हाथ था। उसके बाद पराग ने पीएचडी की हुई है कंप्यूटर साइंस से, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी आईआईटी से ग्रेजुएट हुए, अमेरिका गए, वहां से फिर इन्होंने पीएचडी की है कंप्यूटर साइंस से, और बैचलर डिग्री है कंप्यूटर साइंस की, कहां से? आईआईटी बॉम्बे। तो आईआईटी बॉम्बे के हैं ये, बहुत बढ़िया। तो पहली बात, पराग, पराग की एज कितनी है? सबसे बड़ी बात तो यह है कि सिर्फ और सिर्फ सैंतीस साल के हैं ये, बहुत कम उम्र है। आईआईटी बॉम्बे के एलुमनस है। और उसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि जैसे ही आईआईटी मुंबई में इनका सिलेक्शन हुआ, इन्होंने मस्त तरीके से अपनी इंजीनियरिंग की, फिर अमेरिका शिफ्ट हो गए, वहां पे फिर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी गए, अपनी पीएचडी ली, तो डॉक्टर parag agarwal। फिर उसके बाद इन्होंने अपनी स्कूलिंग जो है वो एटॉमिक एनर्जी सेंट्रल स्कूल से की। फिर पराग ने 2011 में ट्विटर ज्वाइन किया था। इससे पहले पराग जो है वो माइक्रोसॉफ्ट, याहू, AT&T में काम कर चुके थे। तो फिर इसके बाद ट्विटर इन्होंने ज्वाइन किया। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे पराग ने काम किया हुआ है, बहुत ही कमाल का काम इनका माना जाता है। कंपनी ने यही बोला है कि जब ये सीटीओ बने तो ही focused on a cohesive machine learning. Machine learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये फ्यूचर होने वाली है, तो इस पे इन्होंने काम किया और कंज्यूमर्स को एक अलग ही एक्सपीरियंस दिया। रेवेन्यू, प्रोडक्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर कमाल का रहा, ये चीज है। जैक डॉर्सी जो हैं वो भी पराग को बहुत ज्यादा लाइक करते थे। जैक डॉर्सी खुद चाहते थे कि पराग ही अगले सीईओ बने। ईमेल भेजा भाई, मंडे को ईमेल में साफ-साफ लिखा हुआ था कि भाई ये रेगुलस प्रोसेस बोर्ड ने, क्योंकि ये जो सीईओ सीटीओ सब बोर्ड बनाता है, तो बोर्ड ने बहुत ही छानबीन की, सारे ऑप्शंस देखे, तब जाके पराग को अपॉइंट किया गया है। भाई ये मेरी चॉइस थी, मैं चाहता ही था ये बने, क्योंकि सबसे पहली बात तो ये ट्विटर को बहुत अच्छे से समझता है। जितने भी क्रिटिकल डिसीजंस रहे हैं ना, जितने भी क्रिटिकल डिसीजन रहे हैं उसमें पराग बहुत ऊपर, उसका हमेशा वो आगे रहता है। बहुत ही क्यूरियस है वो, क्रिएटिव है वो, डिमांडिंग है वो, सेल्फ अवेयर है। And the most important thing, एक सक्सेसफुल इंसान में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? क्या होता है? कंपटीशन? ना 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 ना, बिल्कुल भी नहीं। इंटेलिजेंस? ना, इंटेलिजेंस भी नहीं। स्किल? नहीं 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 नहीं, ये सब तो सेकेंडरी है। हम्बल, जो इंसान हम्बल नहीं है वो ज्यादा दिन तक ऊंचाई पे टिक नहीं पाएगा, ठीक है। जिसकी नींव ही स्ट्रांग नहीं है, जिसका प्लेटफॉर्म अच्छा नहीं है, वो नीचे गिरेगा। He is very very humble, very humble, very down to earth.
इसीलिए वो दिल से सोचता है, दिल और आत्मा झोंक देता है। वो एक ऐसा इंसान है जिससे हर कोई डेली सीखता है। ये लिखा हुआ है, ये लिखा है जैक डॉर्सी ने, मैं उस पर बहुत ज्यादा भरोसा करता हूं। ये चीज है। चौथा पॉइंट, ट्विटर की टेक्निकल स्ट्रैटेजी में पराग का बहुत बड़ा काम था। पांचवा पॉइंट, लीडरशिप पोजीशन इनकी ट्विटर पे रही है, लेकिन जिस तरीके का सुंदर पिचाई का नाम है, सत्य नडेला का नाम है, जब वो सीईओ बने, उतना ज्यादा पराग का नाम नहीं हुआ है ना। पराग जो है, पराग को लोग जो ये ईमेल भेजते हैं ना, जब जैक डॉर्सी ने ईमेल भेजा तब पराग को लोगों ने रिकॉग्नाइज किया, ये चीज है। तो ये पहला स्टेप है। अभी बहुत यंग है, मैंने बताना कि अभी तो ये सिर्फ सैंतीस साल के हैं, तो अभी तो he is very very young. अब न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये रिपोर्ट किया था कि जैक डॉर्सी की तरह पराग भी बहुत ही क्वाइट है, बहुत ही शांत है, पोलाइट है, और टेक्निकलिटी में बहुत ही ज्यादा इसका मतलब इन डेप्थ इसको नॉलेज है। साथ ही साथ ही साथ जैक डॉर्सी का he is the spiritual successor है ना। तो जैसे जैक डॉर्सी सोचते हैं वैसे ही पराग सोचते हैं, and is very practical engineer and a leader. तो अब इनको एनुअल कॉम्पनसेशन कितना मिलेगा? वन मिलियन डॉलर। भाई एक बात बताओ, सब कुछ पैसे पे तो है ही है, तो पराग की सैलरी जो है <laughs> वो पांच से दस करोड़ रुपए महीना, और इतने शेयर्स भी इनको मिलेंगे, stock compensation worth rupees twelve point five million dollar, तो अरबपति हो गए। पराग को is he is considered one of the top engineers, ठीक है। पराग अमेरिका कब गए? दो हज़ार पांच में पराग अमेरिका शिफ्ट हो गए थे, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब एलॉन मस्क ने क्या कहा है? एलॉन मस्क ने आपको पता है क्या बोला है? अमेरिका इंडियन टैलेंट की वजह से ही चल रहा है। क्या बात है। तो ये एलॉन मस्क का कहना है कि भाई इंडियन टैलेंट इतना ज्यादा है, भाई आईबीएम हो गए, अरविंद कृष्णा ऑफ आईबीएम, सुंदर पिचाई, सत्य नडेला, तो यही बोला है एलॉन मस्क ने कि भाई इंडियन टैलेंट की वजह से ही अमेरिका चल रहा है। USA benefits greatly from Indian talent. अब बिल्कुल सही बात है। Parag agarwal चौथे इंडियन है जो कि सिलिकॉन वैली कंपनी को रन करने वाले हैं। तो Microsoft, Alphabet, Google, Adobe president के जो सीईओ है शांतनु नारायण और सीईओ अरविंद कृष्णा, आईबीएम के सीईओ अरविंद कृष्णा, इन सबकी लीग में आ गए हैं। यानी कि सारी बड़ी कंपनी को, जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, इंडियंस ही हैं। तो गर्व से कहो हम भारतीय हैं।
दुख की बात है क्या ये सब बाहर जाते हैं। मैंने क्या बोला था कि इंडियंस सबसे ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, लेकिन ये सब अमेरिका जा रहे हैं, यूएई जा रहे हैं, सऊदी जा रहे हैं। हमारी सरकार पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स खेलते रहे, हमारी सरकार नफरतें फैलाते रहे, एक दूसरे को लड़वाते रहे, यहाँ से टैलेंट बाहर जाएगा। मैंने कभी एक लेक्चर लिया था, आपको याद होगा पिछले महीनों में, कि कैसे भारत का बहुत बड़ा चंक ऑफ टैलेंट जो है वो बाहर चला जाता है। तो आप कब किस दिन इन लोगों को प्लेटफॉर्म देंगे? भारत का ट्विटर नहीं हो सकता, यूट्यूब, गूगल, भारत की बड़ी बड़ी कंपनीज नहीं हो सकती, नहीं हो सकती है, नहीं हो सकता। मैं खुद स्टार्टअप चला रहा हूं दोस्तों। पहली बात तो सरकार को टैक्स कम करना चाहिए, स्टार्टअप्स के लिए तो टैक्स छूट, और जितना ज्यादा सपोर्ट करें, सरकार आगे आए यार, सरकार को करना पड़ेगा तभी चीजें होंगी। आप क्या सोचते हो इस बारे में? तो ये लेक्चर था, और भाई लेक्चर तो बढ़िया है, एक्स्ट्रा 25% ऑफ है, ठीक है। अभी हमारी ज़बरदस्त सेल चल रही है, तो आप ऐप को डाउनलोड करके हमारे Courses को अवेल करें। साथ ही साथ ये मेरा नया व्लॉगिंग चैनल है, तो आप इस पे आइए। अभी सब प्राइस जो आएगा तो मैं व्लॉगिंग चैनल पे पहले बताऊंगा। ये व्हाट्सएप, ये Courses को लेके आप इन पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं। Thank you so much.